तक है तो तेकी जानकारी के बाद आएए देखते हैं कायकरम अच्छा तु तुम लोग अपने उली के इसाथ से का बैठ गए हो ना हमारी टोली दो से जगे बैठी है हम लग भी ठीजगा बैठी है मैं भी से जगा बैठी हूँ क्यों भए खेल के लिए तयार हो हाँ दी अब जल्दी करवाई है शुरुवान चलो शुरू करते है खेल लेकिन हाँ पहले ये तो बताओ आज कौन से टोली की दोड़ी है दीदी हमारी टोली करेगी खेल की शुरुवात तो फिर देर किस बात की है चलो तुम लोग अपने लखणी के टुकड़ों पर लिखेवे शब्दों को देखो और उन्हें मुहावरे या लोकोगती के रुसा क्रम में रख दो मिल गया शब्द कौन सा शब्द मिल गया मुहावरे का पहला शब्द उठ तो उसे हाथ में क्यो लिये हो रख दो उसे नीचे यो रख दिया शब्द उठ अब अगला शब्द क्या रखा जाए मैं समझ गई मुहावरा तो हम लोग को तो बताओ हाँ यही है मुआवरा यह रहा अगला शब कि यह शब बिल्कुल ठीक है उसे रख दो सही ज़गा पर इसे रख दियो यहाँ अब रखा जाएगा शब मुआ अब मे शब किसके पास है यह रह शब मे इसे रख दो सही जगा पर अब अगला शब तो मिली ही नहीं रहा है अरे मुआवरे का एक शब तो बचा है वही तो दूसरी टोली को बताना है अच्छा हाँ इसलिए हम उस बाग को रख देते हैं जिस पर कुछ भी ना लिखाओ अर्च्छा तो तुम लोग के शब्दों का क्राम है उट के मुँ में खाली जगा अब तुम लोग बताओ अंतिम शब्द क्या रखा जाए कि पूरा मुआवरा बन जाए दीदी ये वाला शब्द वखन आएगा जीरा शब्द बिलकुल सही है दो मैं रख देती हूँ अब पूरा मुआवरा बना उट के मुँ में जीरा अब इसका अर्थ भी तो बताओ इसका मतलब है जहां किसी जादा वस्तू की अवशक्ता हो ना थोड़ी वस्तू देना इलकुल सही अर्थ बताए तुमने अब इस अर्थ को और अच्छी तरह समझानी के लिए कोई घटना या कहानी याद है तुम लोगों को दीदी यार नहीं आ रहा कोई बात नहीं पहली टोली के लोगों को याद है नहीं अच्छा ठीक है फिर मैं ही सुना देती हूँ एक कहानी एक गाओ में खिलावन नाम का लकरहारा रहता था वह पहुत इमानदार और मेहनती था गाओ में लकरियां चीर कर उससे मिलने वाली मजदूरी से अपने परिवार का पालन पोशन करता था बपू बपू पास वाले गाओ में मेला लगा हुआ है बपू बहुत अच्छे खेल तमाशा हो रहे है अच्छा बेटा भाईया खेल तमाशा छोड़ो भी वहाँ अच्छे खेलानी तरह तरह की मिठाईयां भी मिले ही है बपू अबू मेरी ले गेज और बल्ला लेते हैं अलो अच्छा बेटे ला दूंगा बापू, कल तो आपको मेला चलना ही पड़ेगा, आप रोज रोज बहाना बना देते हैं दूसरे बच्चे तो खूब अच्छे अच्छे कपड़े पहन के आते हैं, खूब अच्छे अच्छे चीजे खाते हैं लेकिन बापू, आप हमाले कुछ नहीं लाते अच्छा बेटा, आज शाम को जब मजदूरी से रुपए मिलेंगे, तो हम तुम सब को मेला घुमाने ले चलेंगे सुनिये, इस वत की रोटी का तो जैसे तैसे इंतिजाम हो गया, पह शाम के लिए घर में कुछ भी नहीं है सब ठीक हो जाएगा शांती, तुम फिक्र मत करो फिक्र कैसे न करो, जब बच्चे खाने को मांगते हैं, तो मुझे कितना बहाना बनाना पड़ता है, उन्हें बहलाना पड़ता है मैं सब समझता हूँ शांती, मगर किया भी क्या जा सकता है, अब अपनी अपनी किस्मत की बात है बच्चे एक एक चीज के लिए तरस जाते हैं मैं आज एक सेट जी के हां लकडियां चीरने जा रहा हूँ शाम को इतने पैसे तो मिली जाएंगे कि दो वक्त की रोटी का इंतिजाम कर सकूँ अब मैं चलता हूँ, शाम को जल्दी आने की कोशिस करूँगा जीए लो एक बात माननी पड़ेगी राम रतन, शत्रंज का खेल है बड़ा मज़ेदार हाथी, उूट, घोड़े, पैडल, सबकी सुच मुच असली लगाई लगती है वो सब तो ठीक, लेकिन शत्रंज की लड़ाई में बाते बनाना ये घलते द्वारी का अच्छा चान तो चलो चल रहा हूँ, चल रहा हूँ ये ये लगा ये बात, ये ये देखो रामरतन, तुम्हारा घोड़ा पीट दिया ना मैंने, ये बहुत खराब बात है द्वारी का, मुझे बातों में फुसला कर तुम्हें मेरा घोड़ा पीट दिया मालिक, सब लकड़ी चीर दिया, अब मज़ूरी भी मिल जाती तो बड़ी किरपा पे जाती ठीक है, मज़ूरी भी मिल जाएगी, सब लकड़ी इकठी करके रगदी तुम्हा मालिक ये लो मालिक, केवल पाँच रुपिया, इतने पैसे में तो हमारे परिवार की दो वक्त की रोटी भी नहीं चल पाईगी अरे तो भाई, इतनी सी लकड़ी का आतनी क्यों क्या लेंगे भाईया, कि जोड़ी की चाभी पकड़ा दे तुमको सेट जी सबेरे से लकड़ी चीर रहा है, इतने पैसे तो बहुत कम है अगे भाई तो किपला देतो, क्यों भाई, ऐसी कौन से जिम्मेदारी तुम्हारे सामने हैं, जो इतने रुपाई में भी तुम्हारा गुजारा नहीं हो सकता मालिक, तीन छोटे छोटे बच्चे हैं, पत्नी है, और मैं अकेला कमाने वाला हूँ इतने पैसों में तो हमारे परवार की दोवक्त की रोटी भी नहीं चल पाईगी, मालिक क्या कहा? पाँच लोगों का खर्चा सिर्फ तुम्हारी मजदूरी से चलता है हाँ मालिक अब बचाओ अपना ओउट अरे भाई रामरतन, ये मजदूरी तो इसके लिए सचमुच ऊट के मुँँ में जीरा है बजाए ओट बचाने की ये तुम क्या बकवास कर रहे है दुआरी का आए? ओट के मुँँ में जीरा का क्या मतलब हुआ? देखो रामरतन, इसका मतलब होता है किसी बड़ी आवश्यक्ता के लिए छोटी वस्तिव पदान करना बजाए ये तुम्हारी बात मेरी समझ में नहीं आए दुआरी का क्या किया जाए? इसको कितना देदू तुम्ही बताओ दस रुपए तो आप देदो कम से गम? दस रुपए? दो भी? ले भईया, दस रुपए? वहा मालिक वहाँ अब तो ऊट के लिए जीला नहीं होगा? अच्छा, तो आज का खेल यहीं तर, अब तुम लोग जाओ अच्छा दीदी, अब हम लोग चलते हैं जाओ, लेकिन एक बात का ध्यान लखना कि लकडी के टुकड़े वही रख देना जहां से लिये थे अच्छा